नमस्ते दोस्तों, आप सभी को Rahasyamayi Odisha यूट्यूब चैनल पर स्वागत करते हैं और पावन श्री हरि कथा मंदाकिनी के और एक अध्याय में आप सभी को प्रणाम करते हैं। कई दिनों के बाद आप लोगों के साथ सत्संग करने का हमें ये जो अवसर प्राप्त हुआ है, इसलिए हम भगवान का कोटि कोटि धन्यवाद देते हैं। तो दोस्तों, अब विलंब ना करते हुए उसी हरि कथा की पावन और दिव्य कथामृत का पान करते हैं। आगम भाव जाणे जसोवंत, गार कटा जंत्र जाणे अनंत, आगत नागत अच्युत भणे, बड़ रामदास तत्व बखाणे, भक्तिर भाव जाणे जगन्नाथ, पंच सखाए ओडिशा महंत। पंच सखाओं के बारे में जितना भी कहा जाए वो कम ही होता है और उन्होंने हमें वो मार्ग दिखलाया है जिस मार्ग पर चलने पर किसी भी मनुष्य को, किसी भी प्राणी को बड़ी आसानी से भगवान की कृपा प्राप्त हो सकता है। और वो मार्ग है समर्पण का मार्ग। जैसे कि भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को सब कुछ बताते हैं और अंत में ये बोलते हैं कि सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। जब मनुष्य समस्त विकार को परित्याग करके अपने आप को पूरी तरह से भगवान के श्री चरणों में समर्पित कर देता है, तभी जाकर भगवान उसका उद्धार करते हैं। समर्पण का और एक अर्थ है गोपी भाव, यानी जिसके अंदर ये भाव आ जाए कि पूरे ब्रह्मांड में सिर्फ एक ही पुरुष है और वो है जगन्नाथ स्वामी और हम बाकी सब नारी हैं, उसे भगवान की कृपा बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाती है। तो दोस्तों, महापुरुष श्री श्री Achyutananda das के द्वारा लिखित एक ग्रंथ जिसका नाम है काला निर्घंट, और इसमें महापुरुष श्री श्री Achyutananda das जी आने वाले भविष्य के लिए क्या-क्या सब लिखा है, इसे हम आपको पढ़कर सुना देते हैं। नमस्ते अच्युतानंदम नमस्ते जगन्नाथाय नमो जसोवंतानंदम बलरामम नमो नमः। महापुरुष श्री श्री अच्युतानंद जी अपना परम शिष्य श्री रामदास जी से कहते हैं, प्रथम सुरस कथा सुण मन देई, आगत वचन ए जे निर्घंट अटई, घोर कଳି अघोर जे कलियुग जाण, धन्य कलियुग बोली प्रशंसा प्रमाण। महापुरुष श्री श्री Achyutananda das जी Kalyug को तीन भाग में विभक्त किया है, अघोर कली, घोर कली और एक है सत्य कली। अघोर कली और घोर कली ये समय ऑलरेडी जा चुका है और जो अभी समय चल रहा है ये सत्य कली का समय चल रहा है, यानी सत्ययुग और Kalyug का जो बीच का पीरियड है इसे सत्य कली कहा गया है। पूरे विश्व में जहाँ भी देखो धर्म और अधर्म के बीच में लड़ाई चल रहा है और एक ऐसा समय आ रहा है कि सिर्फ धर्म का ही विजय होगा और अधर्म का पतन होगा। इसीलिए महापुरुष बार बार लोगों को चेतावनी दे रहे हैं कि तुम लोग सत्य को पहचानो और सत्य की ही अनुसरण करो, क्योंकि आने वाले समय में तुम्हें कोई नहीं बचा पाएगा। जिसके पास सत्य होगा, जिसके पास धर्म होगा और न्याय होगा, सिर्फ वही लोग ही अनंत युग में जाएंगे। अनंत किशोर होइबे राजा, बड़ आनंदरे पाली परजा, लखे भक्तଙ୍କୁ राजा करिवे, केते भक्तଙ୍କୁ कला बांटिवे।
अनंत युग में खुद भगवान श्री अनंत किशोर राजा बनेंगे और अपने भक्तों का पालन पोषण करेंगे और ये धरती वैकुंठ समान हो जाएगा। मालिका से ये भी प्रमाण मिलता है कि भगवान श्री अनंत किशोर देव पूरे विश्व में एक लाख भक्तों को राजा बनाएंगे और जो भक्त जिसी देवी देवता के अंश से जन्म हुए हैं उसी भक्त को उसका कला भी प्रदान करेंगे। ऐसा युग ना कभी हुआ था ना ही कभी होगा और जिसमें भक्त अनंत सुख राशि को प्राप्त करेंगे। इसके बाद महापुरुष लिखते हैं, चौबीस अंकरु अणचालीस जे जाए महाघोर उत्पात होइब निश्चय। महापुरुष कहते हैं कि 24 अंक से लेकर 39 अंक के बीच में इसी धरती पृष्ठ में, इसी पृथ्वी पृष्ठ में महाघोर वित्पात देखने को मिलेगा। आप ऐसा मानकर चल सकते हैं कि अब जो समय चल रहा है, जो कठिन परिस्थिति में लोग गुजर रहे हैं, ये वही 24 अंक से लेकर 39 अंक का बीच का समय। देखिए, ये अंक का गणना करना इतना सहज नहीं है और हमने आपको पहले भी कई सारे वीडियो में कहा है कि आप अपने अंदर थोड़ा धीरज रखिए और आने वाले समय में हम आपको इसका सही जानकारी प्रोवाइड करेंगे कि कौन सा अंक कौन सा साल को इंडिकेट कर रहा है और कौन सा अंक किसका है। ଅଣଚାଳିଶ ଅଙ୍କରେ ଛତିଆ ବଟରେ ଅନୁକୂଳ ହେବ ତୁହି ଜାଣିବୁ ଠିକରେ, ଜାଣି ହେତୁ କର ତୁହି ଏକଥା ପ୍ରମାଣ, ଉତ୍ପାତ ହେବ ରାମ ରାଜା ଯୁଦ୍ଧେ ଜାଣ। महापुरुष कहते हैं कि जब 39 अंक होगा तब पहली बार छतिया वट में भगवान का लीला प्रारंभ हो जाएगा। पूरे विश्व में युद्ध का वातावरण फैल जाएगा और मध्य रात्रि में महागर्जन महाभयंकर शब्द होगा। 39 अंक में ये समस्त लक्षण आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आज का इस वीडियो में बस इतना ही है। आने वाले समय में हम इसके ऊपर और भी विस्तार पूर्वक बात करेंगे। तो दोस्तों, अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड के स्वामी नारायण महाविष्णु कल्कि राम श्री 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 सत्य अनंत माधव की श्री चरण कमल में दंडवत करते हुए आज की इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। राम हरे कृष्ण हरे राम हरे कृष्ण हरे राम हरे कृष्ण हरे अनंत माधव हरे। आप सभी को जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय उड़ीसा, जय भारत।